कर दिया है तो आपका जादा टेंवेस्ट नेगर तो में सीधे आपको इसका क्वाटर फॉर रिजल्ट दिखा देता हूं तो आप देखो किसका जो क्वाटर फॉर रिजल्ट है वो स्टेंडलोन और दोनों में दिया गया लेकिन हम बात करें सिर्फ और सिर्फ के बारे में तो आप देखो कि अपके बार हुआ है मार्च क्वाटर में आप सोरी पहले हम देखेंगे जो टोटल वैल्यू दी यह इन रूपीज लाइख में दे रखी है लेकिन मैं आपको जो क्रोड में कनवर्ट आप देखो गई श्यासो तालीस क्रोड तो प्रिविश क्वाटर से अपके बार हमें जो इसके रिवेइन्यू में जंप देखने को मिला है अब हम बात करते हैं इसके एक्सपेंडीचर की याँने टोटल खर्चों की एक्सपेंस की तो आपकी बार जो इसके मार्च profit हुआ है कितना profit हुआ भी आप देख सकते हो after tax तो अब की बाद सुछ पंदो 55 करोड रौक बतीस लाक्र प्रीविश quarter की बाद के तो वहां पर आप देखोगे 58 kरोड 28 लाक का तो आप देख सकते हो previous quarter की बजाए अब की हमें जोना कम profit देखने को मिल रहा है अगर बात कुरू में इसके EPS की यानि earning पर share की तो आप देखोगे तो अब की बार जो इसका EPS आप देखोगे 5 रुपे 97 पैसे previous quarter में 6 रुपे 29 पैसे तो previous quarter से अब की बार हमें जोना है इसके EPS में गिरावर देखने को मिली है तो इसका quarter result आप देखोगे profitable जरूर है लेकिन previous quarter से हमें जोना कम profit देखने को मिल रहा है अगर वीडियो पसंद है तो कि लाइक कीजिए और ऐसी latest quarter result के बारे हम जानकरी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you for watching the video